ही है प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार आप देखें हैं प्राइम टीवी मैं हूँ मनिश बगोरिया घर में सुक की अनभूती करने वाला एक ऐसा पौदा है जो आशदी गुणों के साथ साथ घर में सुक सम्रदी भी लाता है आज हम आपको उसी पौदे के बारे में बताएंगे अपनी इस खास पेशकस में क्या है अप्राजटा कोयल के नाम से जाना जाता है अप्राजटा असाध्य रोगों पर विजह पाने की शम्ता घर में लाता है सुक सम्रदी माइग्रेन के दर्द में असरदार बगीचों और घरों की शोभा बराने के लिए लगाया जाने वाला अप्राजटा को आयुरवेद में विश्नुक्रांता, गोकर्नी, आदी नामों से जाना जाता है आयुरवेद में सफेद और नीली रंग के फूलों वालों अप्राजटा के पौधों को बहुत ही गुनकारी माना गया है अप्राजटा का इस्तमाल महिला, पुरुष, बच्चों और बुजर्गों के रोगों के उपचार के लिए बहुत ही फाइदे मंद होता है बता दे कि असाध्य रोगों पर विजय पाने की इसकी शम्ता के चलते ही इसे अप्राजटा नाम से जाना गया है एक रिसर्च में बताया गया है अप्राजटा के बीच सरदर्द को दूर करने में मददगार साबित होते हैं इसके साथ ही दोनों तरीके की अप्राजटा बुद्धी बरहाने वाली वात, पित, कफ को दूर करने में मदद करती है जानकारी की मताबिक अपराजिता के इस्तमाल से साधारन से लेकर गंभीर बिमारियों का इलाज किया जा सकता है ये शरीर के कई अंगों में होने वाले सूजन के लिए भी फाइदे मन माना गया है एक रिसर्च की मताबिक अपराजिता की फली यानी बीज और जर को बराबर भाग में लेकर पानी के साथ पीस ले इसकी बूंद नाक में लेने से आधा सीसी में फायदा होता है अपराजिता की जर को कान में बांधने से भी फायदा मिलता है बता दे कि बीज, जर और फली को अलग-अलग भी आप इस्तमाल कर सकते हैं इतना ही नहीं अपराजता बिमारियों के इलाज में रामबान साबित है आगे हम आपको बताएंगे कि सफेद अपराजता और पुन नर्वा की जर को पेस्ट में जौ का चून मिलाकर अच्छी तरह से घोट ले और इसकी बाती बनाकर सुखा ले इस बाती को पानी से घिस कर अंजन करने से आखों से जुरी सभी बिमारियों में फायदा मिलता है आप आधा ग्राम अपराजता के भुने हुए बीच का चून बना ले और इस चून को धीमी आज पर भुल ले या एक से दो बीजों को आग पर भुल ले उसके बाद बकरी के दूद या घी के साथ दिन में दो बार सेवन करने जलोदर यानी की पेट में पानी भणने की समस्या अफारा यानी पेट की गैस पीलिया और पेट दर्ड में बहुत ही जल्द असर होता है जैसा की सभी को पता है कि तनाव और अफसाद के कारण माईगरीन की समस्या होती है इसलिए अपराजता का इस्तमाल माईगरीन की समस्या और उसकी लक्षनों से राहत पाने के लिए किया जा सकता है इस समस्या से राहत पाने के लिए इस जरीबूटी को कान पर भी बांधा जा सकता है और इसके बीज जर को अलग से भी इस्तमाल किया जाता है जहां एक तरफ बिमारियों के लिए अप्राजता असरडार है तो घर की सुक्सम्रिद्धी के लिए भी बहुत अच्छा माना गया है बता दे कि वास्तु शास्त्र के अनुसार घर में सही दिशा में अप्राजता का पौधा लगाने से माल लक्ष्मी का वास होता है इसकी साथ ही भगवान विश्णू, शनी देव और भगवान शिव को अप्राजता का नीला फूल चरहाना शुब माना गया है और घर में अप्राजता का पौधा होने से सुक्षानती धन लाब के साथ घर में हर सदस्य को तरक्की मिलती है फिलाल इस महत्मूर कड़ी में बस इतना ही आगे हम आपको ऐसी रोचक और दिल्चस्प जानकारियों से रुबरू कराते रहेंगे तब तक के लिए देखते रहेए प्राइम टीवी